My name is Dinesh and welcome in my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे क्रूड ऑयल की कल के लिए प्रेडिक्शन कि कल क्या हो सकता है, कुछ कॉल्स बन सकती हैं, नहीं बन सकती, आज क्या हुआ पूरे दिन मार्केट के अंदर, और आज के बिहाफ पे यानी कि आज की चाल पे हम करेंगे प्रेडिक्शन कल की कि कल क्या हो सकता है। जो आज के लिए प्रेडिक्शन हमने की थी, ऑलरेडी मार्केट गैप अप ही ओपन हुई, और जिस तरीके से मैंने बताया था आज की वीडियो में कि आज क्या हो सकता है मार्केट के अंदर, तो वैसा ही मार्केट ने बिहेव किया। तो चलिए आज भी हम पूरी कोशिश करते हैं कि आज की मार्केट की चाल को समझ के कल की प्रिडिक्शन करें और आपको बताने की कोशिश करें कि कल क्या हो सकता है। और कल के प्रिडिक्शन के बिहाफ पे अगर आप अपनी कोई स्ट्रैटेजी बनाना चाहते हैं, कोई चाल रखना चाहते हैं मार्केट के हिसाब से, या ट्रेड सेटअप करना चाहते हैं, तो आप उस हिसाब से कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम एक घंटे का चार्ट लेंगे और एक घंटे के चार्ट पे समझने की कोशिश करेंगे कि आज क्या हुआ। देखिए, सबसे पहले तो जो मैंने आज के लिए वीडियो बनाई थी, राइट, उसमें मैंने ऑलरेडी आपको बोला था कि लास्ट जो कैंडल है वो ग्रीन हुई है, और इवन जो इंडिकेटर्स थे या जो भी आप कह सकते हैं मैं जो यूज़ करता हूँ या फिर जो मेरी खुद की एनालिसिस है या मैं जो टेक्निकली फॉर्मूलेज यूज़ करता हूँ, कुछ भी आप कह सकते हैं उनको, उसके हिसाब से भी it's not depend कि अगर लास्ट कैंडल ग्रीन हो तो हमेशा गैप अप ओपन होता है। There are so many factors involve, right. तो उसके हिसाब से मैंने देख लिया था और इसीलिए मैंने आपको बोला था कि मार्केट गैप अप ही ओपन होगी। मार्केट गैप अप ओपन हुई। देखिए, एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि लास्ट कुछ टाइम से मैं एक ट्रेंड फॉलो करता हुआ देख रहा हूं, यानी कि तकरीबन तकरीबन 80% डेज़ पे ये ट्रेंड फॉलो होता जा रहा है। अब उस ट्रेंड में अगर आप देखेंगे तो वो क्या है, अगर आप बारीकी से मार्केट को समझते हैं या देखते हैं तो देखिए, दिन की जो पहली कैंडल बनती है, यानी कि आज के दिन की जो पहली कैंडल बनी वो रेड बनी। उसके बाद देखिए क्या हुआ, रेड कैंडल बनते ही अगली जो कैंडल्स बन रही हैं, यानी कि प्राइस जो जा रहा है वो अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है, यानी कि रिवर्स डायरेक्शन में। मार्केट की पहली कैंडल रेड बनी है मगर प्राइस जो गया है वो अपवर्ड डायरेक्शन में, यानी कि अपोजिट। यहाँ पर देखिए 15 तारीख पे देखिए, 15 तारीख पे क्या हुआ, रेड बना, प्राइस देखिए कहाँ गया, ग्रीन की तरफ गया, राइट। आगे आ जाइए 14 को देखिए, प्राइस क्या हुआ, ग्रीन था, प्राइस यहाँ से ग्रीन ही गया। 13 को देखिए, रेड था, रेड के बाद एक और रेड बना और फिर प्राइस जो है वो ग्रीन की तरफ, देखिए यहाँ से उठा और फिर ग्रीन की तरफ ही जा रहा है। आगे आ जाइए 10 को देखिए, रेड बना, फिर प्राइस ग्रीन की तरफ गया। आगे आ जाइए 9 तारीख को देखिए, ग्रीन बना, फिर रेड की तरफ आया। यहाँ पे देखिए ग्रीन था, उसके बाद रेड की तरफ आया। 7 को देखिए, रेड बना, फिर ग्रीन की तरफ गया। यहाँ देखिए ग्रीन बनी पहली कैंडल, उसके बाद पूरा दिन रेड बनी, पूरा यहाँ से ही रेड बनना चालू हुई, राइट।
और इस तरीके से अगर आप देखेंगे तो यही ट्रेंड जो है चलता आ रहा है, राइट। यहाँ भी देखिए, यहाँ पे ग्रीन था पर यहाँ पर एक और ग्रीन बनने के बाद एक रेड बनी, ये तो चलिए छोड़ दीजिए, ये तो मतलब सेम डायरेक्शन में ही गई है। यहाँ देखिए 2 तारीख को भी रेड बना, रेड बनने के बाद ये तो सेम प्राइस ही है, राइट। 65 लो गया है, 69 हाई गया है, तो सेम प्राइस ही है, तो 2-3 रुपये का फ़र्क है। उसके बाद ग्रीन बना, तो मतलब जो ट्रेंड फॉलो होता आ रहा है उसमें मैंने एक चीज़ नोटिस की है कि जो दिन की पहली कैंडल बनती है उसके अपोजिट डायरेक्शन में ही बाकी जो ट्रेंड रहता है प्राइस का फर्स्ट हाफ तक, यानी कि 12 से 1 बजे तक, वो अपोजिट डायरेक्शन में ही रहता है। तो ये भी एक अच्छी चीज़ मैंने ढूंढी है, आप इसके भी हाफ पे भी ट्रेड कर सकते हैं। तकरीबन 80% एक्यूरेसी इसकी आ रही है। जनवरी मंथ की अगर मैं बात करूं तो ये मैंने देखा जनवरी मंथ में ये ट्रेंड फॉलो हो रहा है बेसिकली। तो चलिए अब हुआ यही, वही दोपहर तक मार्केट ने फिर उसके बाद रिवर्सल लिया, फिर एक ग्रीन कैंडल बन के सबके स्टॉप लॉस हिट हुए, फिर मार्केट नीचे गई, इस तरीके से हुआ, राइट। अब देखिए बात करते हैं कि आज के बिहाफ पे क्या हो सकता है। यानी कि सबसे पहले तो हम लेते हैं 4 घंटे का चार्ट। 4 घंटे का जब हमने चार्ट लिया है तो देखिए अब 4 घंटे के चार्ट पे सबसे पहले हमें क्या करना है, एक EMA हमें ऐड करनी है, ताकि इससे आपको क्लियर कट एक पता चलता है कि हो क्या रहा है स्क्रीन के ऊपर, अदरवाइज़ सब कंफ्यूज ही हो जाते हैं। 225 का ले लेते हैं इसको। देखिए एक चीज़ दिखाने की कोशिश करूँगा आप लोगों को। देखिए 225 EMI यानी कि 4 घंटे के चार्ट पे भी प्राइस बहुत ज़्यादा ऊपर आ चुका है, यानी कि इसके नियर बाय आ चुका है। अगर हम इसको 1 घंटे पे देखते हैं, जो हम नॉर्मल देखते हैं, तो एक चीज़ आप देखेंगे, अगर यहाँ पर आप लेके आते हैं कर्सर अपना, तो आप देखेंगे यहाँ पर कि इसका जो डिफरेंस है, मैंने आप लोगों को जो आज एक पोजिशनल कॉल दी थी ग्रुप के ऊपर, पोजिशनल ग्रुप के ऊपर, मैंने 4140 के ऊपर कॉल दी थी और बोला था कि भाई 30 पॉइंट का पहला टारगेट है। अब देखिए दिक्कत ये है, 30 रुपये का तो टारगेट, 35 रुपीज़ का टारगेट ऑलरेडी अचीव हो चुका है उस पर, मगर पोजिशनल कॉल वहाँ पर मैंने दी, यानी कि मेरे पास कुछ वैलिड रीजंस थे, बहुत अच्छे ट्रेंड थे मेरे पास कि यहाँ से प्राइस ऊपर जाएगा। तो पर्सनली मुझे क्या लगता है, क्योंकि अभी तो 12 बज गए हैं, राइट, अभी तो मतलब 12 बज चुके हैं, तो मार्केट तो हो गई अब ऑफ। तो अब मुझे क्या लगता है कि 4140 पे प्राइस आना चाहिए वापस नीचे, यानी कि कल भी आ सकता है, कोई ऐसी दिक्कत है तो मार्केट ख़त्म हो गई। अब मुझे क्या लगता है कि कल मार्केट में मार्केट जो ओपन होगी वो गैप डाउन ओपन होगी और गैप डाउन ओपन होने के बाद प्राइस जो है वो वापस 4140 के ऊपर आएगा और 4140 से फिर वापस ऊपर जाएगा, क्योंकि आज पूरा ट्रेंड था, अप ट्रेंड था, मार्केट नीचे से ही 40 के बाद से ही बिल्कुल अच्छे इंडिकेशन से। अब मुझे ऐसा लगता है कि कोई ज़्यादा सॉलिड इंडिकेशंस हमारे पास नहीं है कि मार्केट यहाँ से नीचे आए। पर कल मार्केट कहाँ पर है, 4140 है यहाँ पर देखिए, कल मार्केट वापस 4140 की तरफ ऐसे करके मूव करेगी तो लोगों को लगेगा कि जितना भी प्राइस ऊपर की तरफ गया था वापस जो है वो लेवल हो गया, हो रहा है। जैसे ही ये इस लेवल पे आएगा तो मैंने ऑलरेडी पोस्ट किया है आप लोगों के लिए Telegram पे भी, यूट्यूब चैनल पे भी, सॉरी उस पे व्हाट्सएप ग्रुप पे भी, कि प्राइस जो है वो 4140 पे आने के बाद ऊपर जाएगा, राइट। तो इसीलिए मैंने किया क्योंकि मेरी कैलकुलेशन के हिसाब से जो एक चलती है उसमें रिज़ल्ट यही आया था कि 4140 पे प्राइस आने के बाद फिर ऊपर जाएगा। अब वो हो सकता है 35 पे आके चला जाए, पर 35 टू 45 की रेंज में ही ये प्राइस नीचे आने के बाद वापस ऊपर की तरफ होगा। या तो ये फर्स्ट हाफ में यहाँ तक आएगा, then second half में ये नीचे से यहाँ से ऊपर जाएगा, क्योंकि ये एक बार तो लोगों को पागल बनाएगा ज़रूर कि मैं नीचे जा रहा हूँ। क्योंकि देखिए मुझे नहीं लगता कि हमारे पास कोई भी ऐसा वैलिड रीज़न है कि यहाँ से प्राइस नीचे की तरफ गिरे, क्योंकि जितने भी मेरे खुद के पर्सनली जो आप कह सकते हैं, जो कुछ ऐसे फॉर्मूले कह सकते हैं, सिंटेक्स कह सकते हैं, इंडिकेटर्स कह सकते हैं, कुछ भी आप कह सकते हैं कि जो मेरे पास पर्सनली हैं, उन सब ने ही ये इंडिकेट किया है कि यहाँ से अच्छी खासी पोजिशनल कॉल बन रही है। अब पोजिशनल कॉल तो बन रही है, मगर पोजिशनल कॉल ने सिर्फ 35 पॉइंट्स जो है हमें दिए हैं। अब दिक्कत ये है कि 35 पॉइंट्स हमें दिए हैं, कोई बहुत बड़ी खास मूवमेंट उसने नहीं दी है। तो यहाँ से एक चीज़ ये भी हो सकती है कि रिवर्सल आने के मुझे कोई चांसेस नहीं लगते हैं पर्सनली, कि मतलब ऐसा नहीं है कि हाँ भाई 35 पॉइंट्स आ गए हैं 40 से और वापस घूम के जो है प्राइस अब नीचे जाएगा, मुझे नहीं लगता। मुझे क्या लगता है कि यहाँ से प्राइस जो है वो 40 के लेवल पे आएगा, ताकि वापस जिस लेवल पे कॉल जनरेट हुई थी उसी लेवल से वापस जो है वो वहाँ से जाने की मेरे हिसाब से तो कोशिश करेगा ऊपर की तरफ ही, क्योंकि बहुत ज़्यादा सॉलिड ट्रेंड है कि यहाँ से बाय की तरफ यानी कि ऊपर की तरफ ही प्राइस जाए, क्योंकि ऑलरेडी यहाँ से प्राइस गिरता हुआ ही आ रहा है। और जो 225 EMA है, ये EMA जो है वो भी 267 पे है, यानी कि बहुत ज़्यादा क्लोज नहीं है कि प्राइस बहुत ज़्यादा क्लोज होके नीचे से आ रहा है। नॉर्मली होता क्या है, जो EMA होती है उसको प्राइस टच करके वापस जो है मूवमेंट लेता है। नॉर्मली हमेशा इस तरीके से ही होता है। अगर आप पीछे भी देखेंगे, देखिए यहाँ देखिए नीचे आने के बाद क्लोज फिर ऊपर गया, ये बिल्कुल टच करके ही ऊपर गया।
तो ये देखिए टच करके ऊपर गया, तो हमेशा इस तरीके से ही होता है, राइट। तो मुझे भी यही लगता है क्योंकि इतने ऊपर से ही मूवमेंट वापस ले लेना, ये ट्रेडिंग इस तरह से नहीं होती, क्योंकि ट्रेडिंग में दो बंदे पैसे लगाते हैं, कोई कमाता है कोई गंवाता है। तो कोई बंदा गंवाने वाला क्यों गंवाएगा, उसके पास वैलिड रीज़न तो होना चाहिए ना गंवाने का। ये प्राइस यहाँ तक जाएगा तभी तो बायर्स जो बाय पे लगाएंगे, तब बायर्स बाय करेंगे यहाँ पर, और तब प्राइस अगर वापस नीचे आएगा तो इन लोगों को लॉस होगा और जो यहाँ से सेल करेंगे उनको प्रॉफिट होगा। तो यानी कि कहीं ना कहीं ये टॉम एंड जेरी वाली कहानी है, राइट, कि मतलब एक ट्रैप बनाया जाता है और ट्रैप अभी यहाँ से तो नहीं बन सकता, यहाँ से ट्रैप नहीं बन सकता। अब यहाँ पे दो तरह के ही ट्रैप बन सकते हैं, एक तो ये कि प्राइस यहाँ पे नीचे लेके जाया जाए जो मैंने लेवल दिया है, और यहाँ से फिर सॉलिड तरीके से ऊपर लेके जाया जाए, राइट। और अगर हम बात करें तो आज वैसे भी जो है 17 जनवरी ही है, और आज है 17 जनवरी को फ्राइडे, यानी कि आज है last working day share market का फ्राइडे। तो वैसे भी फ्राइडे मैंने जब जो मेरी ऑब्जर्वेशन है वो हमेशा जो है बड़ी मूवमेंट देता है, और इस तरीके से मूवमेंट देता है ऑकवर्ड कि जो भी पैसा कमाया हुआ है लोगों का वो चला जाए। इसीलिए मैं बहुत सेफ ट्रेडिंग करने के लिए सलाह देता हूँ सभी को फ्राइडे को हमेशा। तो मुझे यही लगता है कि ये नीचे जाके दिखाएगा और लोगों को दिखाएगा कि क्योंकि चार लगातार कैंडल बनी है बड़ी बड़ी, तो लोगों को यही दिखाने की कोशिश करेगा कि अब मैं वापस नीचे यहाँ तक जाऊँगा, और ये कहीं ना कहीं इस लेवल को नीचे थोड़ा सा क्रॉस करने के बाद जो है ऊपर की तरफ ये मूवमेंट लेगा काफ़ी बड़ी। और जितना मुझे लगता है, देखिए अभी करंट प्राइस जो है वो है 4162, और इस EMA का प्राइस जो है वो है कितना, तकरीबन 67, तो 100 रुपये का डिफरेंस है। तो मुझे लगता है कि यहाँ से बड़ी मूवमेंट आनी चाहिए तभी ये इसके नियर बाय जो है पहुँच पाएगा। अदरवाइज़ अगर आप इस सिचुएशन को देखेंगे तो हर बंदा यही यहाँ से बोलेगा कि ये प्राइस यहाँ पे रेड है तो यहाँ से अब ये वापस नीचे की तरफ गिरना स्टार्ट होगा या फिर गिरेगा, क्योंकि पीछे की जो मूवमेंट आ रही है वो नीचे की तरफ ही आ रही है, राइट। तो कोई भी बंदा जो है वो देख के यही बताएगा कि नीचे की तरफ, और सबके ऑर्डर्स भी इसी तरीके से लगेंगे। तो मुझे यही लगता है कि लोगों की सोच को सही करने के लिए यहाँ तक जाएगा और उसके बाद बड़ी मूवमेंट ऊपर की तरफ ये ले सकता है। और इसको टच करके ही मेरे ख्याल से, या इसको टच करके ही मार्केट रुक जाएगी, यानी कि रात 12 बज जाएंगे या मार्केट का एंड का टाइम हो जाएगा, जितना मुझे लगता है। और सैटरडे संडे 2 दिन बहुत बड़ा टाइम होता है मार्केट की को कुछ ना कुछ रिएक्ट करने में।
तो अगर बाय मूवमेंट आनी होगी तो ईज़िली यहाँ पर जो है 2 दिन में जो सैटरडे संडे का टाइम होगा, कोई ना कोई पॉलिटिकल प्रेशर या कुछ भी ऐसा हो सकता है कि प्राइस यहाँ पर रुक जाएगा, मगर सैटरडे संडे में कुछ ना कुछ ऐसी एक्टिविटीज़ हो सकती हैं कि जब मंडे को मार्केट ओपन हो तो वो काफ़ी गैप अप के साथ ओपन हो या फिर काफ़ी ज़्यादा गैप डाउन के साथ मार्केट ओपन हो सकती है। क्योंकि यहाँ पर प्राइस को अगर इन्होंने रुकवाया तो ये बहुत ज़्यादा बड़ा कन्फ्यूज़न क्रिएट कर देगी सबके दिमाग में कि अब 225 के EMI के पास अगर ये क्लोज़ हो रहा है तो अब यहाँ से ये ऊपर की तरफ जाएगा या नीचे की तरफ जाएगा, और ये बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न क्रिएट करेगा। और यही अच्छा मौका होता है बड़े इन्वेस्टर्स के लिए पैसा कमाना, तो वो ये करके ही रहेंगे जो मुझे लगता है पर्सनली, राइट। तो इस वीडियो में इतना ही। होप आपको जो मैंने इन्फॉर्मेशन दी वो आपको अच्छी लगी होगी। अच्छी लगे तो वीडियोस को लाइक कीजिए और कुछ कमेंट कीजिए मोटिवेशनल, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिले आपकी कमेंट से, आपके सपोर्ट से। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन यहाँ इस चैनल पे आपको मिलेगी। Thank you so much, have a nice day, bye bye.